गया में बम धमाका हुआ और बम धमाके से पूरा अलाका दहल उठा ये धमाका किसी खेत में नहीं ये धमाका किसी मैदान में नहीं ये धमाका हुआ है स्कूल परिसर में गया में वंविसफोर्ट स्कूल परिसर में हुआ वजीर गंज थाना अंतरगत मौजूद एक सरकारी स्कूल के बाहरी परिसर में ये विसफोर्ट हुआ परिसर में ये धमाका होने के कारण दो बच्चे भी घायल हो गए जुनका एलाज अस्पताल में जारी है मौके पर बम निरोधी दस्ता पहुचकर जाच में जुटी तो वहीं पुलस भी मामले की जाच पड़ताल में जुटी तो बता दे कि गया में एक ऐसा मामला सामने आया है जो बेहदा चुका देने वाला है स्कूल के परिस्तर में बम विस्फोर्ट हुआ है और ये बम धमा का इतना तेज था कि तमाम जो एलाके के लोग हैं वो सक्ते में आ गए और इस बम धमा के से दो बच्चे घायन हो गए उसमें बताया गया है एक मौक पट्नी की को आया कुछना जिसके लिए मैं मौक स्कॉर्ट को और स्कॉड को यहां पर डॉक स्कॉर्ट को देज रहे हैं और मैं खुद भी जाते हुए उसमें दो बच्चों का माइनर इंगरी का बात आया है खेलने गया हुए थे वो बताया है अभी खाना स्कॉर्ट को अन्जाम दिया यहां दिन दहारे बैंक आफ बड़ोदा में 15 लाक रुपए की लूट की गई सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलस मामले की जाच में जुटी जानकारी के मताबिक करीब 6 की संक्या में बदमाशों ने लूट की खटना को अन्जाम दिया पॉलस सिस्टिवी फुटेच को खंगालने में जुटी है गौरतलभ है कि उस बैंक में लूट पाठ हुई वहां से थाना भी महस कुछ ही दूर पर था स्थित एक बैंक में बैंको बढ़ारा की एक साखम है अभी एक घंटे पहले एक रूट की खटना सामने आगी तक जो तर्थे सामने आ रहे हैं उसके साथ से तीन से चार लोग की सामें वहने की अंदेशा है समस्तिपूर के रहुआ गाउं में पत्य पत्नी के विवाद में दामाद ने सास को गोली मार कर मौत के घाट उतार दिया जानकारी के मताबिक ससुराल पहुँचे आरूपी मनोज यादव की उसकी पत्नी से कहा सुनी हुई जहां बीज बचाओं में आई सास पर उसने ताबर तोड गोली चला दी गोली लगने से सास की मौत हो गई बृतका के परिजनों ने आरूपी दामाद की पकर कर पिचाई की और पुलस के हवाले कर दिया रोसरा थाना ध्यक्ष ने बताया कि आरूपी के पास से हत्यार भी बरामद हुआ है